आज हम बनाएंगे शाही मटर पनीर। रेस्टोरेंट से कहीं गुना ज़्यादा शाही मटर पनीर हम घर पर बना सकते हैं, या आपने सोचा भी नहीं होगा। एक बार इस सब्जी को आप इस तरह से बना के देख लीजिएगा, यकीन मानिएगा कि आप रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा कहीं गुना ज़्यादा अच्छा आप घर पे ये सब्जी बना सकते हो। तो चलिए फिर देर किस बात की, तो मैं हूँ रीना बिराजदार और आप देख रहे हो Ghar ka khana, और घर के खाने में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई में डाल दिया है एक टेबलस्पून घी, और घी में हमें फ्राई करना है पनीर को। तो 100 ग्राम पनीर मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। आप अपने फैमिली के हिसाब से इसे कम ज़्यादा कर सकते हो। तो इसे हमें अच्छे से इसमें फ्राई कर लेना है। अगर आपको फ्राई कर कर अगर सब्जी में डालना पसंद नहीं है तो आप डायरेक्टली भी सब्जी में इसे ऐसे ही डाल सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे इसे फ्राई करूँगी और बाद में इसे सब्जी में डालूँगी, क्योंकि हमें रेस्टोरेंट से भी कहीं गुना ज़्यादा अच्छी सब्जी बनानी है। तो ये, ये प्रोसेस यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे इसे अच्छे से ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लिया है। अभी उस, उसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में, और इसी कढ़ाई में हम डाल देते हैं तेल। तो एक चम्मच तेल मैंने इसमें डाल दिया है। अब दो बड़े साइज़ के प्याज को मैंने बड़ा-बड़ा कट कर लिया है और इसमें डाल दिया है। आप देख सकते हैं इस तरह से हमें रफली कट करना है और डाल देना है। अब मैंने यहाँ पे रफली कट करने के बाद इसमें डाल दिया है आधा टमाटर। अब इसमें डाल देते हैं 10 से 12 काजू। काजू को डालने के बाद हम पॉपी सीड्स को डाल देते हैं, लेकिन सारी चीज़ों को सबसे पहले फ्राई करेंगे। पॉपी सीड्स यानी कि खसखस को अभी हमें नहीं डालना है। मैंने खसखस 1.5 चम्मच ली है। अब मैंने डाल दिया है 2 लाल मिर्च, छोटी वाली जो लाल मिर्च आती है वो वाली डाल दी है, वो ज़्यादा तीखी होती है। अब हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अगर पॉपी सीड्स को आपने पहले से भिगो के रखा हुआ है तो और भी अच्छी बात है, लेकिन अगर भिगो के नहीं रखा है तो इस तरह से आप जब ये फ्राई करते हो तो उस टाइम में इसे डाल सकते हो। ज़्यादा देर नहीं लगती इसे फ्राई होने में, इसलिए याद रखें इसे थोड़ी देर के बाद ही डालें। अगर आपने भिगो के रखा हुआ है पॉपी सीड्स को तो डायरेक्टली आप मिक्सर के जार में डाल सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से ठंडा होने देना है। तो यहाँ पे मैंने ये सारी चीज़ें ठंडा कर ली है। अब इसे निकाल लेते हैं एक मिक्सर के जार में और इसे एकदम महीन पेस्ट बना लेते हैं। तब तक आप एक काम करिएगा, अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर दें। तो यहाँ पर मैंने ये पेस्ट बना ली है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। गैस के ऊपर कढ़ाई है, अच्छे से गर्म हो चुकी है। इस स्टेज में हम डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा तेल।
इसके साथ में होटल में घी डाल दिया जाता है, लेकिन मैं यहाँ पे अभी घी का यूज़ नहीं करूँगी। इसी प्रोसेस से आप एक बार सब्ज़ी बना के देख लीजिएगा, आपको इसका रिज़ल्ट देखने के लिए ज़रूर मिलेगा। अब इस ऑयल में हम डायरेक्टली डाल देते हैं इस मसाले को। तो यहाँ पे ये मसाला मैंने डाल दिया है, इसे अच्छे से हम फ्राई करेंगे। घी का यूज़ हम बाद में करेंगे। ऐसा क्यों, तो मैं आगे आपको वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। तो इसे अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। अब हम इसमें डाल देते हैं अदरक और लहसुन की पेस्ट, ताकि इसके साथ में भी वो भी अच्छे से फ्राई हो जाए। तो अदरक और लहसुन को मैंने दरदरा कूट लिया है और इसके बाद में इसे डाल दिया है। अब इन सारी चीज़ों को तब तक हमें अच्छे से फ्राई करना है जब तक इसका कलर और इसके टेस्ट चेंज ना हो। ये अच्छे से इसका कच्चापन निकलना चाहिए। तो आप देख सकते हो इसका ये मसाला पूरी तरह से ऑयल छोड़ने लगा है। इसी स्टेज में हम कुछ मसाले इसमें ऐड कर देते हैं। सबसे पहले मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर डाल दी है एक टीस्पून, गरम मसाला एक टीस्पून, धनिया पाउडर एक टेबलस्पून, जीरा पाउडर एक टीस्पून और रेड चिली पाउडर मैंने डाला है एक टेबलस्पून। रेड चिली पाउडर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और इन मसालों को अच्छे से फ्राई करने के बाद मैंने डाल दिया है मटर। मटर को मैंने बॉईल करके रखा हुआ था, वही मैंने डाल दिया है। अब इसे भी थोड़ी देर हम ऐसे ही पकाएंगे। इसमें पकाने से मटर का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आ जाता है। तो दो मिनट इसे इसी तरह से इसमें कंटिन्यूसली हिलाते हुए पकाएं। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। जो मिक्सर के जार में हमारा मसाला हमने पीसा था, उसे मिक्सर के जार में मैंने पानी डालने के बाद उसे गर्म कर दिया था और उस गर्म पानी को मैंने इसमें डाल दिया है। याद रखिए गर्म पानी का ही यूज़ करें, नहीं तो ये सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी। वो इसलिए कि जब आप इसमें ठंडा पानी डाल देते हो तो इसके पकने की जो प्रोसेस होती है वो थम जाती है और आपकी सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी। इसलिए हमेशा जो भी आप दाल बना रहे होते हो या सब्ज़ी बना रहे होते हो, उसी टाइम में गर्म पानी का ही यूज़ करें। अब इसे थोड़ा सा बॉईल होने देते हैं ताकि हमारे मटर जो है वो अच्छे से पके। तो दो से तीन मिनट हमें यहाँ पे पकने के लिए लगने वाला है, बस ज़्यादा यहाँ पे हमें टाइम नहीं लगेगा। तो अब हम इसमें डाल देते हैं पनीर। दो से तीन मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। इस स्टेज में हम डाल देते हैं पनीर को।
अगर आपको बाद में डालना है तो वो भी आप कर सकते हो, अगर आपको पसंद है। तो यहाँ पे मैंने पनीर डाल दिया है। अब सिर्फ दो मिनट हमें इसे पकाना है। बस हमारी ये सब्ज़ी एकदम रेडी है। अभी हम इसके ऊपर रख देते हैं लीड और अच्छे से इसे दो से तीन मिनट तक पकने देते हैं। तो आप देख सकते हो इसका कलर और इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है। तो सोच सकते हो खाने में ये कितनी टेस्टी होगी। इस सब्ज़ी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है अगर आपने इस टाइप से बनाया तो। अब हम इसमें डाल देते हैं कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के वजह से इसका जो टेस्ट होता है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, इसलिए कसूरी मेथी डालना ना भूलें। बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आ जाता है। इसे भी अच्छे से मिक्स करें। ये हमारे शाही मटर पनीर की सब्ज़ी एकदम रेडी है खाने के लिए, बहुत ही टेस्टी है। अब सबसे इम्पोर्टेंट काम जो कि रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा अच्छी अगर सब्ज़ी आपको खाना है तो ये प्रोसेस आपके लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैंने सबसे लास्ट में डाल दिया है इसमें एक चम्मच घी। अगर आपको ज़्यादा ऑयली पसंद है तो आप दो चम्मच भी इसमें घी डाल दो, बहुत ज़्यादा टेस्ट अच्छा आ जाता है। जब ऑयल के साथ में घी आप डाल देते हो तो उसका इतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है। एक बार आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, आपको भी यकीन नहीं आएगा कि ये सब्ज़ी इतनी अच्छी बनती है और इतनी टेस्टी। तो यहाँ पे मैंने एक सर्विंग प्लेट ली है, अब हमें इसे सर्व करना है। तो इस तरह से ये शाही मटर पनीर आप एक बार ज़रूर घर पर ट्राई कीजिएगा, आप रेस्टोरेंट जाना भूल जाओगे, ये मेरी गारंटी है। इतनी टेस्टी बनती है कि एक रोटी के जगह आप दो रोटी खाना ज़रूर पसंद करोगे। इसी तरह की रेसिपीज़ आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इसके रिलेटेड अगर कोई आपके मन में सवाल चल रहे हैं तो मुझे ज़रूर पूछ लीजिएगा पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में, तो मैं आपको आंसर ज़रूर दूंगी। तो ये रेसिपी को एक बार जाते जाते लाइक तो बनता ही है। हम आपके लिए बहुत ही मेहनत से ये वीडियोस बनाते हैं और मेरे चैनल को ऐसी रेसिपी देखने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही चटपटी और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।